सो हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? मैं आशा करता हूं आप लोगों का पढ़ाई बहुत ही अच्छी तरीके से चल रहा होगा और चलना भी चाहिए। ग्रुप डी का एग्जाम बिल्कुल सामने है, तो आज हम कवर करेंगे reasoning के number analogy का पार्ट नंबर 32। ठीक है, तो आप अपना कॉपी और पेन लेके जल्दी से बैठ जाइए आज का reasoning का क्लास अटेंड करने के लिए। तो ऑप्शंस और क्वेश्चंस आपके सामने जब आ जाता है तो वीडियो को पॉज करिएगा और खुद से करने का कोशिश करिएगा, और अगर नहीं बन पा रहा है तो then video को कंटिन्यू करके देखिए कि इस तरह से बन रहा है। ठीक है, तो बढ़ते हैं अपने पहले क्वेश्चन की तरफ। चलिए, और अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। ठीक है, और खुद से करिएगा, नहीं बनेगा तो then आगे देखिए कि किस तरीके से बन रहा है। पहला क्वेश्चन क्या है, 39, 52, then 51 और क्वेश्चन मार्क। ऑप्शंस आपके सामने 53, 40, 68 और 38। किस तरीके से बनेगा देखिए। <clears throat> आप लोग क्या करिए, वीडियो पॉज कर दीजिए। ठीक है, क्वेश्चन लिखिए, ऑप्शन लिखिए, then video pause करिए और खुद से बनाइए। तो इस क्वेश्चन को हम लोग किस तरीके से सॉल्व करेंगे देखिए। अगर मैं इस 39 और 52 का बात करूं, सबसे पहले इस 39 का अगर बात किया जाए तो मैं यहां से ये देख सकता हूं कि ये जो 39 है ये कैसा है, 13 इंटू थ्री, थर्टीन थ्री जो 39 बन रहा है। और इस अगर 52 का बात किया जाए तो इस 52 को मैं देखूंगा 13 इंटू फोर क्या होता है, 52। यहां से हमको एक चीज देखने को मिल गया, जिसका मल्टीपल है वो तो सेम ही है, पर जो नंबर जिसके साथ मल्टीप्लाई हो रहा है वो अलग है, वो मतलब एक का डिफरेंस बना रहा है दोनों। ठीक है, यानी कि जैसे 13 13 सेम है तो यहाँ पे बस जो वो इंटू थ्री हुआ है और यहाँ पे इंटू फोर हुआ है मल्टीप्लाई। ठीक है, तो यहाँ पे अब हम लोग राइट हैंड साइड में देखते हैं क्या ये जो पैटर्न से सॉल्व हुआ है इस तरीके से भी राइट हैंड साइड में हम सॉल्व कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं, ये 51 किसके टेबल में आ सकता है, तीन बार में, यानी कि मल्टीप्लाई अगर 3 का किया जाए तो 51 आ जाए। तो मैं अगर 17 को लेके चलूं, यानी कि अगर मैं 17 इंटू थ्री करूं तो आ जाएगा मेरा 51। ठीक है, अब देखते हैं जब यहां 3 का हुआ है तो इसके बाद 4 का होगा, यानी कि इस क्वेश्चन मार्क के जगह जो नंबर होगा वो जरूर 17 मल्टीप्लाई 4 होके बनेगा। तो 17 इंटू फोर कितना होता है, सेवन फोर जा इतना हो गया, 68 हो जाता है। ठीक है, 28 और 2, ठीक है, तो यहां पे हो गया आपका 68। ऑप्शन में कहीं 68 आपको दिख रहा है तो ऑप्शन नंबर सी हमें 68 दिख रहा है। तो बस ज्यादा और करने का आगे जरूरत नहीं है, हमारा ये करेक्ट आंसर हो जाएगा यही ऑप्शन नंबर सी। तो इस क्वेश्चन मार्क की जगह बैठेगा 68। ठीक है, <clears throat> चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है देखिए, 99 और 101 then 100 question mark. Options आपके पास 90, 110, 101 और 102। किस तरीके से सॉल्व होगा देखते हैं। आप लोग क्वेश्चन और ऑप्शन देख लिए हैं तो वीडियो को पॉज करिए और खुद से बनाइए। चलिए इस क्वेश्चन में मैं अगर देखूं तो यहां से यहां का डिफरेंस कितना का बन रहा है, 2 का। ठीक है, तो यहाँ पे भी डिफरेंस चेक कर लेते हैं, क्या पता ऑप्शन में मिल जाए। तो 100 और यहाँ पे कोई नंबर होगा जिसका डिफरेंस बनेगा दो, तो यहाँ पे अगर 102 होता तो यहाँ डिफरेंस दो का बनता, तो ऑप्शन में 102 मिलेगा तो वही आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। इजी था, इस कुछ करना ही नहीं था इसमें। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, वन वन वन, एक सौ ग्यारह, थर्टी सेवन, then एक सौ तेईस और क्वेश्चन मार्क। ऑप्शन है आपके पास 41, 31, 21 और 71। वीडियो पॉज करिए, खुद से बनाइए, किस तरीके से बनेगा ये देखिए। अगर मैं इस 111 में 3 से अगर इसको डिवाइड दिया जाए तो कितने बार में कट जाएगा, थ्री थ्री जा नाइन हो जाएगा, बचा टू और वन, थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन, थर्टी सेवन तो मिल गया, ये नंबर हमें मिल गया। तो यानी कि अगर मैं इस 123 से 3 को भी 3 से डिवाइड अगर दूं, 123 डिवाइडेड बाय 3 अगर करूं तो कितना आएगा, 4 1 आना चाहिए, 41, ठीक है, 3 4 जा 12 और 1, तो यानी कि ऑप्शन में कहीं 41 है तो ऑप्शन नंबर ए ही हमारा 41 है, तो हमारा करेक्ट आंसर हो गया option number A 41। Next question पे आते हैं, क्या है, 5 और माइनस टेन, then eight और क्वेश्चन मार्क। ऑप्शन है आपके पास 16 माइनस सिक्सटीन या फिर 13 और माइनस थर्टीन। क्या होगा यहाँ पे, इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करेंगे देखिए, यहाँ पे हम 5 और 10 का कुछ रिलेशन देख सकते हैं, टेबल में आ जाता है 5 का। तो अगर मैं इसे 5 मल्टीप्लाई माइनस टू अगर ऐसे लिख दूं तो 5 टू जो 10 और माइनस का आ जाएगा यहाँ पे। तो यही सेम कंडीशन <clears throat> यहाँ पे भी बन सकता है। इस 8 को मैं मल्टीप्लाई माइनस टू से करूंगा तो एट टू जा माइनस सिक्सटीन बन गया। ज्यादा कुछ था ही नहीं इसमें, इजी है। आज का क्वेश्चन ज्यादा टफ नहीं है, सब इजी इजी क्वेश्चन है। लास्ट क्वेश्चन आज का, यहाँ पे नंबर है one zero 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 one, then one zero one zero one, then आपके पास है 101 और क्वेश्चन मार्क। ऑप्शन आपके पास 11, 201, 100 और 121। कैसे सॉल्व होगा ये क्वेश्चन देखिए, इजी है, कर लेंगे आप लोग आसानी से, आप लोग खुद से बनाइए, ठीक है। नहीं बनता है तो कंटिन्यू देखिए क्या है। अगर मैं इस नंबर और इस नंबर का बीच में डिफरेंस देखूं तो यहां पे डिफरेंस बन रहा है 100 का, ठीक है, 100 का डिफरेंस है इन दोनों में। तो यहां पे जो नंबर होगा इसका डिफरेंस अगर 100 किस तरीके से बन सकता है, यहां पे अगर 100 का डिफरेंस मुझे चाहिए तो इस क्वेश्चन मार्क की जगह क्या नंबर होना चाहिए, 101 पहले से है, तो यहां पे अगर 201 होता तो डिफरेंस 100 का बनता। तो ऑप्शन में 201 है तो ऑप्शन नंबर बी हमारा 201 है, ठीक है। तो हमारे करेक्ट आंसर हो गया ऑप्शन नंबर बी। तो कवर हो गया आज का हमारा पार्ट 32 number analogy का। मैं आशा करता हूं आज का जो क्वेश्चन था बहुत इजी लगा होगा आप लोगों के लिए। प्रैक्टिस सेट एक तरीके से समझ लीजिए इसको, ठीक है, प्रैक्टिस क्वेश्चन था ये वाला। तो मैं आशा करता हूं आज का वीडियो अच्छा लगा होगा, और आप लोग अगर कॉपी में नोट्स नहीं बनाए हो तो जल्दी से बना लीजिए, वीडियो को पॉज करके या फिर स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक है।
तो ले लिए आप लोग। तो मिलते हैं एक और नए वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू और अच्छे तरीके से पढ़ाई करते रहिए। चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा ऐसे ही इंफॉर्मेटिव और एडुकेशन से रिलेटेड वीडियोस पाने के लिए। और railway group D का एग्जाम सामने है, उसके लिए अच्छे तरीके से तैयारी करते रहिए।